दोस्तों, आप डेली news के अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, विधियां वीडियो को शुरू करते हैं। टीम इंडिया के क्रिकेटर युजवेंद्र चहल ने सोशल मीडिया पर अपने मेंटर, टीम के साथियों और अन्य एम एस धोनी, Virat Kohli और रोहित शर्मा को धन्यवाद दिया, जिन्होंने लेगी को भारतीय जर्सी पहनने वाले सबसे महान स्पिनरों में से एक बनने में मदद की। सात साल पहले आज ही के दिन चहल ने भारत के लिए डेब्यू किया था और अंदाजा लगाइए कि उन्हें डेब्यू कैप किसने दी थी। मस धोनी। तब से चहल ने भारत के लिए क्रमशः 121 और इक्यानवे विकेट लेने के लिए बहत्तर एक दिवसीय और पचहत्तर टी बीस आई खेले हैं। इस दिन सात साल पहले मुझे भारतीय cricket टीम के लिए गेंदबाजी करने के लिए माही भाई से पहली कैप मिली थी। तब से मेरा जीवन मेरे पास मौजूद प्रतिभा और अपनी टीम और प्रशंसकों के लिए हमेशा इसे जीतने की भावना के साथ भारत को गौरवान्वित करने की यात्रा के अलावा और कुछ नहीं रहा है। मैं निश्चित रूप से बहुत भाग्यशाली हूं कि आज तक अपने तीन मेंटर और सभी की प्रेरणा के साथ खेल पाया हूं। ऐसा करो, चूंकि हमारे पास तोड़ने के लिए और भी रिकॉर्ड हैं, इसलिए अपने दिल में बड़े गर्व और सम्मान के साथ मैं ईश्वर, अपने गुरुओं और अपने सहयोगियों के प्रति आभारी होने की भावना व्यक्त करना चाहता हूं। आज विशेष है और कई और विशेष दिन आने वाले हैं। जय हिंद, चहल ने ट्वीट किया। हाल ही में संपन्न इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल 2023 में चहल ने 14 मैचों में 20.57 की औसत और 8.17 की इकॉनमी रेट से 21 विकेट लिए। उनके सर्वश्रेष्ठ गेंदबाजी आंकड़े चार बटा सत्रह थे। वह लीग के इतिहास में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज भी हैं, जिन्होंने 145 मैचों में 21.68 के औसत और 7.66 की इकॉनमी रेट से एक सौ सत्तासी विकेट लिए हैं। चहल के पास पाँच बटा चालीस के सर्वश्रेष्ठ गेंदबाजी आंकड़े हैं। उन्होंने आखिरी बार जनवरी 2023 में न्यूजीलैंड के खिलाफ भारत के लिए एक दिवसीय मैच में और जनवरी में उसी विपक्ष के खिलाफ टी बीस ई खेल में भाग लिया था और इन दो मैचों में विकेट लेने वालों में शामिल थे।
Virat Kohli अभी भी अपराजित हैं और विश्व टेस्ट चैंपियनशिप खिताब के लिए द ओवल में एक ऐतिहासिक लक्ष्य का पीछा करने वाली टीम चौथे दिन का रोमांच और टीम की तैयारियों के साथ प्रतियोगिता में भारत अभी भी बहुत अधिक जीवित है। पांचवां और अंतिम दिन कैमरून ग्रीन का वह विवादास्पद कैच रहा जिसके कारण Shubman Gill आउट हुए। भारत के सलामी बल्लेबाज ने बाद में एक पोस्ट में आउट होने पर अंपायरों को निशाना बनाकर अपनी निराशा व्यक्त की जिसने इंटरनेट तोड़ दिया। लेकिन बीसीसीआई नाखुश लग रहा था और बहस जारी रहने पर शुभमन को एक अप्रत्यक्ष संदेश भेजा। यह भारत के लक्ष्य का पीछा करने के आठवें ओवर में हुआ जब गिल ने स्कॉट बोलैंड की लेंथ गेंद को गली में सीधे ग्रीन की गेंद पर आउट कर दिया। स्टनर को पूरा करने के लिए ऑस्ट्रेलियाई ऑलराउंडर को अपनी बाईं ओर गोता लगाना पड़ा। लेकिन गिल अंपायर को रिव्यू के लिए ऊपर जाने के लिए छोड़कर क्रीज पर डटे रहे। टीवी अंपायर ने कैच को वैध माना, जबकि गेंद के घास को छूने के दृश्य सोशल मीडिया पर वायरल हो गए। दिन के खेल के बाद गिल ने सोशल मीडिया पर अंपायरों पर व्यंग्य करते हुए मैग्नीफाइंग ग्लास के इमोटिकॉन्स के साथ ग्रीन के कैच की एक तस्वीर साझा की। बर्खास्तगी पर विभाजित विश्व cricket के साथ सोशल मीडिया पर हंगामा जारी है। बीसीसीआई अध्यक्ष राजीव शुक्ला ने एएनआई के साथ बातचीत में अपनी बात रखी। गिल को अप्रत्यक्ष संदेश में उन्होंने कहा, हमें इस पर विवाद नहीं खड़ा करना चाहिए। हमें तीसरे अंपायर के फैसले को स्वीकार करना चाहिए। बाद में जब दिन के अंत में मीडिया कॉन्फ्रेंस में ग्रीन से कैच और उस पर गिल की प्रतिक्रिया पर अपने विचार साझा करने के लिए कहा गया, तो ऑलराउंडर ने ज्वलंत प्रश्न को जीवित रखा। उस समय मुझे निश्चित रूप से लगा कि मैंने इसे पकड़ लिया है, ग्रीन ने कहा। मुझे लगता है कि इस समय की गर्मी में मैंने सोचा कि यह साफ था और इसे फेंक दिया और जाहिर तौर पर इसमें कोई संदेह नहीं दिखा। और फिर यह तीसरे अंपायर केटलबोरो पर छोड़ दिया गया और वह सहमत हो गया। इस बीच शुक्ला आशावादी बने हुए हैं कि भारत टेस्ट के पांचवें दिन इतिहास का पीछा कर सकता है। टीम को सात विकेट शेष रहते जीत के लिए 280 रन की दरकार है। शुक्ला ने कहा, अजिंक्य रहाणे और Virat Kohli अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं और अगर हर कोई सुरक्षित खेलता है तो हम लक्ष्य का पीछा कर सकते हैं क्योंकि लक्ष्य इतना बड़ा नहीं है।
आईपीएल के इतिहास में यह तीसरा मौका था जब किसी आईपीएल मैच में दो शतक लगे। कोहली ने आईपीएल में सबसे ज्यादा शतक लगाने के रिकॉर्ड की भी बराबरी की। हैदराबाद में आज 18 मई को मेजबान सनराइजर्स हैदराबाद और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच आईपीएल 2023 का मैच एक दुर्लभ उपलब्धि का गवाह बना, जब एसआरएच के हेनरिक क्लासेन और आरसीबी के Virat Kohli दो बल्लेबाजों ने एक ही आईपीएल मैच में शतक बनाया। IPL 2023 points table, IPL playoff की रेस, रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने आईपीएल ट्रॉफी का इंतजार बढ़ा दिया है। प्रिंस Shubman Gill ने किंग Virat Kohli के प्रयासों को विफल कर दिया क्योंकि गुजरात टाइटंस ने आरसीबी को छह विकेट से जीत के साथ नॉकआउट पंच दिया। इसके साथ मुंबई इंडियंस 16 अंकों के साथ आरसीबी से ऊपर रही और एलिमिनेटर में एक स्थान हासिल किया। शीर्ष चार में अन्य दो टीमें चेन्नई सुपर किंग्स और लखनऊ सुपर जायंट्स हैं। आईपीएल 2023 पॉइंट्स टेबल, कैसा रहा टीमों का प्रदर्शन? गुजरात टाइटंस 20 उदास स्माइली मौजूदा चैंपियन ने 14 मैचों में 20 अंकों के साथ शीर्ष स्थान हासिल करने के लिए लीग चरण का अंत किया। अंतिम दिन जीटी ने आरसीबी को 6 विकेट से हराया। चेन्नई सुपर किंग्स 17 उदास smiley MS Dhoni and company league चरण में 17 अंकों के साथ दूसरे स्थान पर रही। शनिवार को उन्होंने जीटी के खिलाफ क्वालिफायर एक में स्थान बुक करने के लिए दिल्ली की राजधानियों को 77 रनों से हरा दिया। चेन्नई की 14 अभियानों में से यह बारहवीं प्लेऑफ क्वालिफिकेशन है। लखनऊ सुपर जायंट्स 17 उदास स्माइली लखनऊ ने कोलकाता नाइट राइडर्स पर एक रन की जीत के साथ तीसरे स्थान पर अपना अभियान समाप्त किया। हालांकि एलएसजी ने सीएसके को 17 अंकों से बांधा। एमएस धोनी एंड कंपनी बेहतर एनआरआर पर दूसरे स्थान पर रही। मुंबई इंडियंस 16 उदास स्माइली रोहित शर्मा की अगुवाई वाली टीम सनराइजर्स हैदराबाद पर जीत के साथ शीर्ष चार में पहुंच गई। गुजरात टाइटंस ने आरसीबी को हराकर मुंबई इंडियंस ने प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई कर लिया है। राजस्थान रॉयल्स 14 उदास स्माइली राजस्थान रॉयल्स ने किसी तरह प्लेऑफ के लिए अपनी कमजोर उम्मीदों को जिंदा रखा है। पंजाब किंग्स पर चार विकेट की जीत के साथ आरआर पांचवें स्थान पर चढ़ गया है, लेकिन उन्हें अब योग्यता पर शॉट लगाने के लिए अपने खेल हारने के लिए एमआई और आरसीबी की आवश्यकता है।
रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर चौदह उदास स्माइली आरसीबी ने एक बार फिर घुटने टेक दिए हैं और वह Shubman Gill थे जिन्होंने Virat Kohli के रिकॉर्ड सातवें आईपीएल टन को तोड़ते हुए शानदार शतक के साथ नॉकआउट पंच दिया। हार का मतलब था कि आरसीबी चौदह अंकों के साथ छठे स्थान पर रही। कोलकाता नाइट राइडर्स बारह उदास स्माइली केकेआर ने लखनऊ को एक रन की हार के साथ निराशाजनक अभियान समाप्त कर दिया है। रिंकू सिंह ने केकेआर के लिए सौदा लगभग पक्का कर लिया था, लेकिन वे एक रन से चूक गए। पंजाब किंग्स बारह उदास स्माइली एक और साल एक और निराशा। डीसी से पंद्रह रन की हार के बाद पीबीकेएस प्लेऑफ की दौड़ से बाहर हो गया है। पीबीकेएस तेरह मैचों में बारह अंकों के साथ आठवें स्थान पर है। दिल्ली कैपिटल्स दस उदास स्माइली दिल्ली ने ए। दोस्तों, आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हो और एक नया news के अपडेट के साथ।